अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to our channel Shaheen sisters. और आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक अमेजिंग face pack. तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और लाइक my channel और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
इस face pack को बनाने के लिए हमें जो चाहिए वो है नीम पाउडर। ये लोकल मार्केट में आराम से आपको मिल जाएगा। मैं यहाँ एवर यूथ का natural purifying neem face powder use कर रही हूँ। आप कोई भी नीम पाउडर यूज़ कर सकते हैं। इस, उसके बाद चाहिए हमें मुल्तानी मिट्टी और चाहिए हमें चंदन पाउडर, साथ में चाहिए इसे मिक्स करने के लिए गुलाब जल और घर में जो आपके किचन में हल्दी मौजूद है वो हमें हल्दी चाहिए।
तो चलिए देखते हैं इस face pack को बनाते कैसे हैं। इस face pack को बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ नीम पाउडर, हाफ़ टी स्पून नीम पाउडर मैं यहाँ ले रही हूँ। नीम हमारे स्किन से सारे ब्लेमिशेस को दूर करता है और हमारे चेहरे को बहुत ही स्मूथ बनाता है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ हाफ़ टी स्पून संदल पाउडर। संदल पाउडर हमारे चेहरे के कॉम्प्लेक्शन को निखारता है और इसे स्मूथ बनाता है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ हाफ़ टी स्पून मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी भी हमारे चेहरे को स्मूथ बनाती है। acne प्रोन स्किन वालों के लिए मुल्तानी मिट्टी बहुत ही अच्छा है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक चुटकी हल्दी। आपके किचन में जो हल्दी मौजूद है आप वही हल्दी लें, कहीं बाहर से हल्दी लेने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इन सबको मिक्स करने के लिए यहाँ ले रही हूँ गुलाब जल। आपके पास अगर गुलाब जल नहीं है तो आप नॉर्मल वाटर से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए हमारा face pack बन के बिल्कुल रेडी है। अब मैं बताती हूँ कि इसकी कितनी क्वांटिटी आपको लेनी है। अगर आप हाफ़ टी स्पून नीम पाउडर ले रहे हैं तो आपको हाफ़ टी स्पून चंदन पाउडर और मुल्तानी मिट्टी भी लेनी है। अगर आप वन टीस्पून नीम पाउडर ले रहे हैं तो आपको वन टीस्पून मुल्तानी मिट्टी और चंदन पाउडर लेना है, यानी जितनी क्वांटिटी, तीनों की क्वांटिटी आपको बराबर मात्रा में लेनी है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि इस face pack को आपको कैसे यूज़ करना है। आप पहले कोई भी फेस वॉश से अपना चेहरा धो लीजिए और अपने फेस को ड्राई मत कीजिए। अपने गीले फेस पे ही इस face pack को अप्लाई कीजिए। पंद्रह मिनट तक इसे रहने दीजिए और फिर नॉर्मल पानी से धो लीजिए। अगर आपके फेस पे कोई ड्राइनेस फील हो तो आप अपना कोई भी फेवरेट मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं और अगर नहीं तो फिर आप मॉइस्चराइज़र स्किप कर सकते हैं। पहले ही दिन से आपको अपने चेहरे पे फ़र्क देखने को मिलेगा, लेकिन जिस तरह से मैंने आपको बताया है अगर उतनी क्वांटिटी आप लेंगे तो आपको फ़र्क पता चलेगा।
इसे ऑल स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है, नॉर्मल स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, चाहे कोई भी स्किन टाइप हो, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसे एक महीने तक लगातार लगाना है, डेली यूज़ करना है और एक महीने के बाद हफ्ते में दो दिन इसे यूज़ करना है। अगर आप चाहें तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं यहाँ ले रही हूँ पच्चीस ग्राम मुल्तानी मिट्टी पाउडर। फिर मैं यहाँ ले रही हूँ पच्चीस ग्राम नीम पाउडर। फिर यहाँ ले रही हूँ पच्चीस ग्राम संदल पाउडर। इन तीनों को अच्छी तरह मिक्स कर लें और किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर करके आप रख सकते हैं। अगर आपको डेली डेली अगर तीनों चीज़ लेने में दिक्कत हो रही है तो इन तीनों को मिक्स करके एयर टाइट कंटेनर में रख ले स्टोर करके और डेली एक चम्मच इसे निकाल कर इसका पेस्ट बनाकर आप फेस पे लगा सकते हैं। तो आपको हमारा आज का ये वीडियो कैसा लगा, अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।